वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की पते और अगले स्लोग दा अपां अर्थकरंदे कुशिश करांगा निर्गुनी एयार यानेया सोपक सदा समाल जिन किया तिस्चीत रख नानक निभी नाद पंशम पाश्चा दसरे ने के आपां जणेयां निर्गुनी आ रहे हैं यानेयां मतलब मुरक किसम दे मनुश्या लिकिन साडू दसरे ने के ओस प्रभुदी संभाल कर उस दे नाम नू अपने चित विच संभाल जिन किया तिस्चीत रख जिनने तैनू पैदा कीता है उसनू चित विच ते रख नानक निभी नाल ओच चित विच रख्या होया नाल निभ जाएगा चित विच रखन ना मतलब है के उसनू चेते रखना मेमोराइज करना अपनी मेमोरी विच एक ट्रैक जेडा है गा लाइन फिक्स कर लेनी है के परमात्मा मेरे अंग संग है परमात्मा ने मैंनू जनम देता है और मेरा मालक ओई है जिसने मैंनू जनम देता है जिस तरह दुनियावी माबाप जेड़े ने ओ बच्चे नू जनम देन देने ते ओ ज़ड़े बच्चे ने अपने मावाप बालोजिकल ज़ड़े मावाप हैं ओना नू यादरख देन है क्यों याद रख देने के मा जड़ी है वो पालना कर दी है पिता जड़ा है वो पालना कर दा है बच्चे नो स्कूल ले जान दा है जद छोटा रहन दा है उसनों अपने हथा मिछ जुलान दा है प्यार कर दा है इतना प्यार कर दा है कि जड़ बच्चा हुली हुली बड़ा हो जान दा है उसनों समझ आण लग दी है ते फिर ओ एद इड़े बाइलोजिकल मदर फादर है ओदा देनाल ही इस दा प्यार बच जान दा है लेकिन इदे पिछे भी कुछ शक्ती है जिसने माता दे गरब विच बच्चे दी समभाल कीती और कम्प्लीट बच्चा बनाया ओ उसनों समझ नहीं आंदा सारी उमर कई जन्मा जन्मा तक समझ नहीं आंदा और ओ असली पैदाईश करण वाले नाल प्यार क्योंकि समझ नहीं है ते प्यार किस तरह ग्यान नहीं है समझ नहीं है ते ओस तक पहुँच नहीं सकता लेकिन माराज याद दुआरे ने के पाही जिसने दरसल विस तेनू पहला की ता उस देन आल भी उतना ही प्यार कर ए दुनिया भी ते सब ठीक है चल गया ए भी कर लेकिन असली जैनल ने तेनू जनम दिता है उसनू चितविच रख जिस तरह आप अपने माबापनू चितवि ने इस तरह कीता कोई भी घटनावा जड़ी है गिया ने सारी घटनावा हर बाल बच्चा जड़ा अपने मापे उनू याद करदा है गा गुरु साब ए दसना चांदे ने पाई उसनू भी याद कर ज़िस तरह तेड़ा असली जनम दाता है गा सो एक गलनू आपनू बहुत चंगी तरह समझना चाहिदा है के गुरु साब दा भावार्थ की है गुरु साब दा भावार्थ ए है के ए वाले माबापनू जितना तू प्यार कर रहा है उतना ही प्यार उसनू कर जिसने तेनू दरसल विश्तेरी पालना कर रहा हर पल तेहेनी साद एनवी आएगा हर पल साज एड़ा देनवाला ओखण ए वाला मातापिता हेगा जिसम्नू अपाँ प्रभु आख देएं अपर में शराख देएं साज इतनी वी चल रही है वो उसदी किर्पा नाल चल रही है अगला सा तहां एगा जदी होदी किरपा होई अगला सा अपां ले नहीं सक दे दुकालंग प्रणासी दयालंग सरूपे गुर्गोविन सिंग जी बड़े चंगे तरी नक्यनाल लिख रहे ने दो काल ए जड़ा बीत गया ए जड़ा हुन सा जा रहे पिछला ले लिया होन जा रहे है अगले दाजे कोई परोसा नहीं हुआ इस करके माराज ने लिखे दुकालंग प्रणासी दयालंग सरूपे ओ दया करणवाला सरूपनू चेते कर ऐसा नहीं कि गुर्गोविन सिंग जी दे माता पिता नहीं सा ओ भी बाइलोजिकल मदर फादर दे थ्रू ही आयन है जिस तरह असी आयन होर पूरी काइनात आई है हर पीर पेगंबर ने जनम जड़ा मा ते मतलब डिटो ही ले आएगा और पिता जे चल दे ही ओ इस जगत मिच आया है बाइलोजिकल मदर फादर दे अलावा एक असली फादर भी है ओ की कर रहा हो हर पल सानु साध रहा गुरुगोविन सिंग जी चितार रहे दुकालंग प्रणासी दो काल प्रणा प्राण देनवाला दयालंग सुरूपे वो दयादा सुरूपे उसनु विच्चेते करो गुरुगोविन सिंग जी जद याद कर रहे ने अपा भी करना हो ते अपानु सिखान वासते दस रहे ने इत्थे पंचाम पाश्चा भी यही गर्लास के जिस तेनु दिता है दे है उसनु चेते रख उसनु याद अश्ट बदी रमया के गुन चेत परानी राम दे गुणा नु चेते कर राम जिज बहुत गुण है किस तरह बच्चा अंदर वददा है ओस दी यह दी पूरी बायलोजीकल किसी डाक्टर नाल अपमा गल करिये ते आजकल जिस तरह कोई लेडी प्रिगनेंट हों दी कितने सारे सोनोग्राफ की की टेस्ट हर महीने हर पंदरा दिन में लास्ट स्टेज करां देने डाक्टर लो ताकि बच्चा दे डवलपमेंट की हो रही है और उस संबलिया होया है कि नहीं कोई उदेनाल ओते नहीं हो रही गलत चीशते नहीं हो रही यह हो रही है ते फिर मादे थुरू दवाईयां वगेरा कीतियां जाने गिया इस करदी की इस गल्ला दी अचकल साइस वद गई है और प्रिकॉशनरी मेजर बहुत दित्ते जानने ताकि बच्चे दा जनम सही सलामत और करेक्टरी हो जाए इस गल्लों अपनू चेते रखना चीज़ा के अंदर जेड़ी पालना चली हो दा एक कुद्रत दे सूल नाल चल दी है कुद्रत दे तरीके नाल चल दी हो दे हकम विच चल दी है ओठों पालना कर रहे हैं लेकिन जद बनक दनम ले लेंदा है इस माया भी जाल इच आ जानदा है फिर उदी सुद्बुद्जेड़ी ये खतम हो जानदी हो ओस पास से ये कोई उस नो ले जा सकदा है तो सिरफ और सिरफ गुर्बाणी हैगी गुर्बाणी विच जड़ी गल्लां गुरू साब ने लिखिया ने वन पैरलल है ओदे विच इतनी डुगाई है कि अज साइस विज़े होत्ते तक नहीं जा सक दिए इतनी डुगी और सच्चाई गल्लां माराज लिखके गए जिन तुँ साज सवार सिगारिया जिस प्रभू ने तैनु सजाया है सवारिया है तैनु शिंगार की तैतना सोना बणाया है गरब अगन में जिने उबारिया गरब दी अगनी विज़ेदा भी ये दी मा मिस कैलकुलेट करके पोड़ियां उतर जाय तामी कीदा की हो सगदा है जे कुछ होर तरीके नाल हो जाय तो उदा कुछ साड़े हाथ विच कुछ भी नहीं है उस स्टेज दे बारे गुरु साब दस रहने के पाई गरब अगन में जिने उबारिया उस गरब दी अगनी विज़त सी जिदे जरा जे वाइब्रेशन नाल ही ओ मौत हो सकदी सी उस तैन ते तैनों उसने उबारिया है बार विवस्था तुझे प्यारे दुद्ध फिर जद बाल अवस्था सी तैनों दुद्ध जा भोजन देड़ा है तेरे मूँ विच क्यों कि तू होर कुछ खाई नी सकदा सी तेरे ज़े दंद भी नी निकले सा खाण ते गल्ले ही छोड़ ओस विले तेरा पुसीजर वाइस कुद्रत ने प्रबंद किता दुद्ध था फिर होली होली बच्चा जिरा वड़ा हो जानदा है होली होली फिर जोडी चीजां अपने आप कई चीजां खाण विच दिल चस्पी लेंदा है मैं चोर हो जानदा है अग्ये वद्धा है भर जोबन पोजन सुकसद फिर तू जवान हो गया फिर तू चंगे चंगे पोजन करन लगया सुखा दी सेज विच सोन लगया ओस विले फिर भी तैनू चितनी आया बिर्द भया उपर साखसें फिर एक दिन जड़ा तीजी अवस्था आगई मनु खुदी बाल, जवानी और बिर्द पन तीन अवस्था जांगे त्रै अवस्था मां गुरू साब ने जर्षिया ने एक बाल पन एक जवानी और एक बढ़ापा अए हर इंसान नू हर इंसान इस अवस्थ तो गुजर्दा है दा लेकिन गुरु साब चितार रहे ने याद करा रहे ने के पाई ज़द तू जवान हो गया धिन पिन परकार दे भोजन करन लगया इसक्रीमा खान लगया और नाना परकार दी चीजां अजकल ते होर जमाना बद गया है खान लगया ज़द फिर बिर्द हो गया तीजी अवस्था गया उपर साक सैन फिर तेरे उपर इतनी बड़ी रिष्टेदारा दी फोज खड़ी है मेंबर खड़े ने कोई तेरा प्रा है कोई परजाई है कोई पतीजा है कोई पतीजी है फिर ये पहन आते फिर ओदे कई रिष्टेदार ह पिर तेरे बच्चे हो गए उना दे साख संबंधी फिर उना दे बच्चे हो गए ने फिर ओना दे सो दोसो इक बंदे दे साख संबंधी बुड़ा पे ऐसी साल दी उमर तक हो जान दे ज्यादा भी हो सकते ने गटरी बिर्द भ्यास उपर साख सेन मुख अपाऊ बैठ काऊ देन फिर तेरे मुख विचे कदी पुता कोई समान पादेगा कई पुत पादेगा कदी पुत दी बौटी पादेगी कदी कोई पादेगा कदी कोई पादेगा ठीक है ना तेरे बिर्द हो गया और तु चल फिर नहीं स जद तू बाल सी गया तामी नहीं चल फिर सक्दा सी लेकिन दुद दी विवस्था की थी जद जवान हो गया तू अलग-अलग रंगा दी चीजां खा दियां फिर हुन बुड़ा हो गया है फिर अवस्था तेरी नाचलन वाली बेड रेडन हो गया है इस तरह सपोस कर लो फांदे फांदे नहीं लेकिन तेनों कदी भी थोड़ नहीं परें ए निरगन गुन कुछ ना बूझे लेकिन ए मनुष्च जेड़ा है ना जिंदगी ते गुजार लई लेकिन कुछ समझ नहीं पाया पूरी जिंदगी बार अवस्था तो साकसेन तक पहुँच गया लेकि कोशिस कर रहने के पही तु नाम जा बक्स ले तो नानक सीज़े यदि तेरे उत्ते बक्षिस हो गई ता फिर जिड़ा गुरु साब दा सुझाओ है ओ अंदर जिसतना सबजी सीज जान दी है ना पक जान दी ओ फिर पक जाएगा जे प्रसाद धर उपर सुख बस है फिर गुरु साब दस रहने समझाण वास्ते के जिदी किरपा ना तर्ती दे उत्ते सुख नाल वस रहा है अराम नाल वस दावे इतनी साकसेन अतने गर मकान बच्चे रिष्टेदार जान पदार सब है समझा रहने ने गुरु साब कि त सुट बरात मीद बनता संग हस है तेरे पुटतर भी है तेरे बरात बराता भी है कई मिधा रहन पत्नी है और कई संगी साथी है हे गेन है उना दिन आल तू हस खे hiss खेल रहा ओदी किरपाना परमात्मा दी किरपाना जे परसाद पीवे सीतल जला जिस दी किरपा दे अनिसार तू शीतल ठंडी मिठाईया जा शीतल जल जल इस सिर्फ एक अखर आके सिर्फ एदा जल दा मतलब नहीं कि जल लिगा कई प्रकार दे ठंडी लिक्विड चीजा जड़िया में खा पी रहे हैं अज ते कई किसम दे जूसेज आ रहे हैं ते ओ ग्रहन कर रहे हैं उस दी किरपाना सुखदाई पवन पावक अमुला और ए सुखदाई पवन जड़िये तेरे अंदर चल रही है बड़ी सुख होंदा जड़ हवा अदर जान दी जनानों प्रोबलम हैं दमेदी प्रोबलम है अ व बीचारे पवन दे मरी जाये तरा पवन नहीं जान धी ओ ना दी लेकन तेनु जा रही है तेनु पवन पावक अमुला अमुल चल दी है इसकर करें तुँ भी जीवित है जिदी किरप नाल जे प्रसाद पोगय सब रस सा जिदी किरपा हैं सान् तू तु शारे किसम दे रस पोग रहा हैंगा सगल समगरी संग साथ बसा सारी समगरी जेटनी भी तेरे कोले रिष्तेदार एन घर मकान कारा सब चीज जेरे सोना चांदी हीरे जवारा जो भी तेरी सगल समगरी भी गुरु साब ने एक अखर लिखे ये लिखते तक सगल समगरी संग साथ बसा सारी समग्रीदे नाल तुझे ड़ा वस्दा पयां उस दीकर पाना दीने हस्थ पाव करन नेत्र रसना तेनू की की दित्ता है हाथ दित्ते ने पैर दित्ते ने हथा विच फिर ओ उंगलियां वगरा दित्ती है नेत्र दित्ते ने रसना दित्ती है बोलन स्वाच चेक करन खान वास्ते तिसे त्याग अबरसंग रचना ए सब तू रसाविष्टे लगया होया है लेकिन उस नू त्याग दिता है उस परमात्मा नू त्याग दिता है ए सब चीजां दे और देन वाला ओ है ओधी किरपान सर सब कुछ मेले ऐसे दोख मूड अंध बेयापे ऐसे दोख मूड अंध बेयापे ए मूर्ख इंसान समझ ओधे जित्ती हुई दाता नू याद करना न काड ले उप्रभा के लेकिन नाम जपोगे तो ऐस तरह दा मूड व्यक्ती भी बचा लिया जाएगा कड लिया जाएगा प्रभू कड सकदाएगा आद अंत जो राखन हारा आद ही तो शुरू तो जब तो जिस दिन इस परम अंदर गया हैगा जिस दिन इस परम अंदर गया है और ओवरी नल कंटेक्ट करके तो तो बढ़ना शुरू होया है ओस दिन तो आद सीकर आद अंत जो राखन हारा ओर रखन वाला हैगा तिस्यो परीत ना करे गवारा एक गवार व्यक्ती तो दे नाल परीत कर तो करनी रहा है जाकी सेवा नवनिद पावे जिदी सेवा नाल तैनू नवा निधिया प्राप्त हो जानगी नव निधि ही सबतों वड़ा ओर नव निधान हैगा उदे कोल नव निधिया है एक अल दस रहने गुरु अरदन देव जी महराज के जिदी किरपा नाल नव निधिया प्राप्त हो सक दियाने उसनों चिते रख़नाल और इतनी किरपा हुई है तेरे उपपर के तु जीरो तो लेकर हंड़र्ड यर्स ता हगदा हो गया एक किसम नाल फिर भी यह दी तु उसनों याद नहीं रख़ते फिर मूड लेकन याद रखेगा तामीत आ जाएगा ताक कि तास्यू मूडा मन नहीं लावे गुरु साब एच्चतार रहने डटार रहने कि एस तरह दा व्यक्ति जड़ा मूर्ख है लेकन उसनों रख लेगा इकी कंडिशन ते जे उसनों चेते करेगा जो ठाकर सद सदा हजूरे जेडा ठाकर तेरे नाल है तेरे नाल हाजर है अंदर हैगा तेरे हजूरे अंदर एक दम हाजर है बुलाई आवाज और हाजर है सर इतना नेड़े हैगा जिदी कोई हार दिने सिरफ एक इगो दा पर्दा चक देओ परमात्मा तो अंदर दर्शन कर रो लेकन गुरु साब देसरे ने जो ठाकर सद सदा हजूरे ताकव अंदा जानत दूरे अंदा व्यक्ति जड़ा ग्यान दा अंदा है पामे दो में अखा खुलियाने अख्या भी सुन्दर न मुख्वी संदर लेकन ग्यान रूपी अख जड़िये यदी बंद आते फिर उसनों मुर्ख कह रहें और ऐस तरहना व्यक्ति समझदा है कि परमात्मा दूर है जाकी टहल पावे दरगा मान जेत उसी ओदी टहल किती उसनों खोजण दी कोशिस किती ओदी सर्च स्टार्ट कर दिती परमात्मा दी सर्च अंदर ही करनी हैंगी क्योंकि अंदर हदूर जाकी टहल पावे दरगा मान जो टहल ही चालू कर देती दरगा विज मान प्राप्त होना है टहल जो बन्दा चालू कर दा है वो उस तक पहुँच जान दा है इस गल नो द्रड कर मनना हैगा तिसे विसारे मुगद अधान जो टहल चालू होई टहल समाप्त भी होईगी तो अनू प्राप्ती होईगी जद प्राप्ती होईगी ते फिर ऐसा मनुख जड़ा दरगा विच उसनू मान दी प्राप्ती होईगी तिसे विसार मुगद अजान अर्थात पाई उसनू विसार मत मुगद मूरक मत बन और अजान इन्नोसेंट ना बन सदा सदा इह पूलन हार असी लोग पूलन हारे हाँ इसानू ही दस्या जा रहा है नानक राखन हार अपार गुरु साब लिख देने ए जड़ा अपार है ओ रखन हारा हैगा ओ दयालू हैगा ओ किरपालू हैगा ओ नवनिधियादा मालक हैगा उसनू सब पता तो अड़े अंदर की चल रहा है मेरे अंदर की चल रहे है वो अंतर यामी हैगा लेकिन आपां ओधी टहल ही नहीं कर रहे हैं आपां ओधे तक पहुच नहीं सकते जे जिसने टहल स्टार्ट कर दी गुरु साब गरंटी ले रहे हैं के ओ जड़ा है दरगा विच उसनू फिन मान प्राप्त होएगी क्यों जिस्तना इत्वाडी टहल चालू होएगी एक ना एक दिन तुसी उत्थो तक पहुचोगे रतन त्याग कौडी संग रच्चे असी जड़ा नाम रूपी रतन त्याग दित्ता है कौडी जड़ी बे मुल चीजा है कि खोटे सिक्के जिनननो आगदेन तांबे जे सिक्के एक वेरी चल्दे सान अंगरे जादे टाइम होन ओनी चल्दे होना दी कोई महत्व नहीं है लेकन रतन त्याग दित्ता है कौडी संग रच्चे नाम नू त्याग दित्ता है और एक दुनिया भी जड़े चीजां खापी किया आपां समध रहे है साच छोड चूट संग मच्चे सच नू छड़ दित्ता हैगा चूट द छड के जाणी उसनू मनौश्य जड़ा मूर्ख इंसान अस्थर समध रहे है जो होवन सो दूर पराने जो चीज है उसनू जड़ा है अपने अंदर है लेकिन आपां समध रहे हैं दूर है होवन हारा अंदर बैठा हुंच गया है जिस दिन आपने जनम लेया परमात्मा पहले भी उसाटे hai नाल छीघा असी गरम माद गरम विजेट छीघा है असी सिम्रन करडे छी ओ कड़ा लोग करण्दा सी मनुक करण्दा जिस टना घाम एर आंदा वर दी जड़ियों सुखमन्माडि जड़ियों कट करड च जान दि करके समझ के गुरु तो ग्यान लेके अगे वदना है सुक्मनी साब जा जेड़ा है ग्यान बहुत दे रहने गुरु साब आपानू हर गल नू समझना चाहिए जोड़ जाये तिसका स्रम करें जो चीज आपानू छड़ जानी इस संसाद उदे वास्ते सी बहुत मेहनत कर रहे संग सहाई तिसपर हरे लेकिन आपान जितनी वी चीजां सहाए जिस चीज ने होना परमात्मा ने उसनों समझने क्यों दूर है गा चंदन लेप उतारे धोये कई वेक्ति देखो रोज चंदन दा टीका लगा देने फिर शामनों धो के उतार देने गर्धब प्रीत भसमसंग हुए इस तरा जी जड़ी प्रीत है वो खत्म जाएगे चंदन दा टीका लगान की होएगा मत्थे ते सारा दिम घुम लेया और जेड़ा है कमाई करके ले आये लेकिन नामते जब पित जिस तरह ये देख खत्म होईगी वो खत्म हो जाएगा अंद कूप में पतित भिक्राल जे वेधी बंदेनों ग्यान नहीं है ते समझे वो अ पते तो जाएगा भिक्राल रूप नाल पते तो जाएगा और जन्मा जन्मा तक उदा उद्धार होना मिश्कुल हो जागा इतना लंबा डूगा कूआएगा नानक काड़ देव आ गुरु बाणी गरंटी लेंदी कि वो परमात्मा उसनों कड सकता गुरु अर्जन देव इस लाइन विच ए दस रहने नानक काड़ एस तना दा मुर्क प्रयोक्त जतनी वी लाइन आ अपमा विचारिया ने ओतना भी अधी मुर्ख रहेगा व्यक्ती तामी उसनों कड लेया जाएगा नानक काड़ लेओ प्रभ दयाल क्योंकि वो दयालू है सिरप आपनों याद क अपनों चेते रखना कोई अखी गल नहीं है कोई बड़े भारी कम नहीं जितनी भी अपन धन दोल ये वो सब मिलिया हो ए उपर युकत जिस्तरा भी सगल समगरी मिले सगल समगरी रखो अपने को चेते रखो इस समगरी नो एस तन जो क्यो परमात्मा ने दितती है उसनों अपने कोल रखो लेकिन उसनों याद रखो के वही तेरी किर्पा नाल का रही है तेरी किर्पा नाल घर मेलिया तेरी किर्पा नाल ने बच्चा आया ओ बच्चे दा बच्चा आया सब तेरी किर्पा नाल होया हैगा ऐसा जड़ा मैं ले रहे है ओ भी तेरी किर्पा नाल क् लगदा उदा प्यों फिर उसनु आशिरवाद नहीं देंदा आपमा भी इस तरह समझ के बाइलोजिकल फादर दे हिसाब नल समझ के आपमा उसनु प्यार करना ए सिखारेन गुरु साथ कर्तूद पसु की मानस जाग कर्तूद जेड़ी ये पसुआ मांगर कर दया इंसान ले 15 करे देन ला लोग जेड़ा उल्टा सिधा पर चार देन और राद कर दे रहने can SHK बाहर पेक अंतरमल माया बारो तो टीका लगा लगा लिया है बड दिया लेकिन अंदर जेड़ा लोग चल रहा है माया दा यदिखी अंदर माया दा लोग चल रहा है घर बेकार रहा कुश चपस नाहीं कच करे छपाया, कोई चीज़ छपण वाली नहीं कितना भी छपान दी अपना कोशिस कर लिए बाहर ग्यान ध्यान इसनान, बाहर ते भाई तु द्याननी बड़ा दिखा रहे हैं, ग्याननी दिखा रहे हैं और बड़ा इशनानी देस रहे हैं लोका नू लेक्चर दे रहे हैं लेकिन अंदर यदि लोब है सब बिकार है लेकिन तेरे कोल सगल समगरी होन तो बाद भी धोखा धड़ी नहीं कर रहे हैं लोका नू मिजगाइड नहीं कर रहे हैं लोग का को लोग कोई अपिक्षा नहीं कर रहा हैं ता फिर जेड़ा है गुरु साब दस्देने वो कम करीजा परुपकार दे अंतर ब्यापे लोग सुवान अंतर अगन बाहरतन सुवाई यदि अंदर जेवी लोग लाब दी अगनी जल्दी पई है फिर वो बिकारेगा गल पात्थर कैसे तरे अथा है ऐस तरह दा पत्थर जेड़ा है ओ तर नहीं सगदा पत्थर आपन पामाँगे उधिटा चला जाएगा जाके अंतर बसे प्रभ आप जिदे अंदर प्रभु आप वस गए ने नानक तेजन सहज समाथ जिदे अंदर प्रभु अपने आप वस गए ने ऐसा निये के सब मनुष्खा वास्ते लिख्या हुआ एक लाइन जड़ी चंगे मनुख वास्ते लिख्या है जाके अंतर बसे प्रभ आप जिदे अंदर प्रभु आप वस गए नानक तेजन सहज समाथ ओ सहज विजड़ा है मनुख समा जानदा है सहज समाण दा की डुगः अर्थ है दा सहज समाण दा अर्थ है के भाई तेरे को सारी समगरी पई रहने जे ओ समगरी भीच ध्यान नहीं लगाना ध्यान परमात्मा मिच लाना ध्यान तुसी परमात्मा मिच लाओगे सारी चीज़ा अपने आप आएंगी है लेकिन लेकिन ध्यान इत्थे लाओं, परमात्माँजा, हर पलो दो शुक्रिया करो, दुकालंग, प्रणासी, दयालंग सरूप, उस रूप जड़ा दयावाला है, दो काल, यह जड़ा पिछले काल साथ चलागे और हुए जड़ा चलागे, अगले दी कोई पता नहीं है, अगले पल मिल रहा है, सुन अंधा कैसे मारग पावे, गुरु साब एवी दसरेन के, अंधा वक्ति किस तरह मारग पा लेंदा, अंधा जिसों ब्लाइंड, जिसमें दिखदा नहीं हो, अंधा एगा, कर गह ले, ओड निभावे, ओ की करदा अंधा वक्ति, अपने हाथ वीज ने एक लकडी जी रखे या इस तरह हाथ आगे करके न एस तरह ले जायेगा और विखे गा, ऐसे चाड़ा पासे कोई चीज है तेनी, फिर अगे एक कदम रखेगा, फिर अगे इस तरह हाथ आथ करके देख रखा, पैरा ना देख लेगा के नाली देग नहीं है, फिर अगे-गे कोई दयावान व्यक्ति होएगा तो भाई चल अंधा अधमें रोड पार करादेना या इस कितरे जाना ते में अथे तक ड्राप करदेना अंधे दी मदद करना भी एक बहुत बड़ी मददे परुपकार दख्का में निस कईये तो समझे भोर कहां बुझावद बुझे दोरा चिड़े भक्तिनों कांतों नी सुनाई पेंदा उसनों अपना दोरा आख देने ओ कोई भी गल बोरोगे तो दोरे विचारे नी की समझ आएगी नहीं समझ आएगी लेकिन अख़्ादे इशारे ना अपना उसनों कुछ समझावांगे तो उसनों कई गल्दा जोड़ी है इ नहीं सुनाई नहीं पेंदा उना दे वास्ते देगो न्यूस चैनल विच वो एक दिन देने के इशारे ना समझा समझा के उना नों समझ आजा जानदा लेकिन ओवी जेड़ा व्यक्ति है जतन करदा है कहा विचनपद गावे गुंगा व्यक्ति जेड़ा है ना ओवी अप अट्रेक्ट होन ताकि फिर मैं अपनी गलों ना दे सामने बोडी लेंग्विज नाल कुछ रख सका हो और लोग समझ जानगे ते फिर मेरा जिला कम सर जाएगा इस परकार गुरु साब हर अंधे दी भी गल दस देती कि ओ किस तरह कर लेंदा है दोरा जिस तरह व्यक्ति ज किस तरह इशारे नाल आपना समझाओ तो समझ जानदा है इसी परकार गुंगा किस तरह एक्सप्रेस करदा अपना सुर्भंग करन दी कोशिस करदा सुर्नू ब्रेकाउट करन दी कोशिस करदा है फिर आपना ध्यान उस पास से आदमी दा चला जानदा ते फिर आदमी जितनी मी चीजां सा मालिक दे दिती आउने, ओ अन्धे नू समझो, ओ गुंगे नू भी समझो, और ओ इस तरह दे जड़े डोरे हैं, सारे अनू समर्द के तुसी है, समझो, कि तु अनू तु सारे अंग दितते हो इने महाराज में, तुसी ते भागशाली हो, फिर तुसी ब भूल ले पायो, नहीं भूल रहा हूं, ए गुरु साब दसना चांदे ने, कि अन्धा, लूला, लंगडा, डिसेबल जित्ते भी हैं, ओ भी परमात्मा दे बणाय हो, दे ही बंदे हैं गेने, ओ भी कम चला रहें हैं, लिकिन ते नू ते हर चीज मिली हुई है, तु क्यों नहीं याद कर दे, एक कुश्चन मा रहे हैं, इदा एंसर है ही कि आपानू याद करना है, याद करो, सारियां दी मदद भी करो, लिकिन आपा इनानू स्पेशल, डिसेबल दी आजकल देखो, कई फैसलिटी होनानू, बस विश्ट्रेंड में, इदर इदर हर जगे, नोकरी उन लंग्डे दी भी गालागी, जड़ा पिंगला के समझा, लंग्डे तो भी हेठा, जो बिलकुल चल नहीं सकते, दो ही पैरी खराब हैं, लेकिन उभी परवातां ते होते होली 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 जड़ा चड़ जानदा, अर था तैनू ते सब चीजा मिलिया ना, तो ते लेकर नहीं परेपक, पर दे बहुत किर्पा हैं, लेकान देनाम नहीं आप लेकर, मूर्की हैं